नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anita Singh. दोस्तों, अभी सब्जियों की बुआई का समय शुरू हो चुका है, बारिश का समय भी है। सब्जियों में जैसे कि प्याज की खेती में जलेबी रोग का बहुत ज़्यादा प्रकोप होता है, जलेबी रोग बहुत ज़्यादा आता है, शुरुआती स्टेज से इसका अटैक ज़्यादा देखने को मिलता है। साथ ही सब्जियों की फसलें जैसे कि अभी गोभी है, गाजर है, मूली है, पालक, धनिया, उसके साथ ही मिर्च, टमाटर, इस टाइप से आप जो भी सब्जियों की खेती करते हैं इनमें भी शुरुआती स्टेज में फंगस वाले रोगों का अटैक ज़्यादा देखने को मिलता है, जैसे कि डंपिंग ऑफ है, जड़ गलन है, तना गलन है, collor rot है। तो इन सबको कंट्रोल करने के लिए और प्याज में जलेबी रोग को भी कंट्रोल करने के लिए आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ऐसा छोटा सा टिप शेयर करूंगी, सभी प्रकार की फसलों में अगर आप ये कार्य करेंगे तो किसी भी टाइप की शुरुआती स्टेज में फंगस जनित रोगों का अटैक देखने को नहीं मिलेगा। तो दोस्तों, आप प्याज की खेती या सभी प्रकार की सब्जी वर्गीय खेती करने जा रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिना स्किप किए कंप्लीट जरूर देखें। तो दोस्तों, सभी प्रकार की फसलों को शुरुआती स्टेज में जो फंगस जनित रोग आते हैं उनसे बचाने के लिए और प्याज में जलेबी रोग को कंट्रोल करने के लिए आपको फसल बुआई से पहले ही ये कार्य जो मैं बताऊंगी ये पहले ही आपको करना है। सॉइल हेल्थ पे आपको कार्य करना है। अब आपको सबसे पहले लेना है इस कार्य में copper sulphate, नीला थोथा जिसे कहते हैं। नीला थोथा के नाम से दोस्तों आपको Bordeaux mixture नहीं समझना है। इस वीडियो में मैं Bordeaux mixture शेयर नहीं कर रही हूँ, ना ही मैं बोर्डो पेंट वगैरह इस टाइप से कुछ तैयार करवाऊंगी। तो आपको लेना है नीला थोथा या copper sulphate. पंसारी की दुकान पे ये आसानी से अवेलेबल हो जाता है, कॉस्टली भी नहीं आता। कॉपर जो कि माइक्रो न्यूट्रिएंट भी है, copper sulphate बहुत अच्छा fungicide भी है, बहुत सारे fungicide आते हैं मार्केट में तो उनमें भी कॉपर आता है। कॉपर बहुत अच्छा fungicide के साथ साथ में bactericide भी है, इसलिए जलेबी रोग पे ये कार्य करेगा। तो copper sulphate आपको एक एकड़ के लिए दो केजी लेना है और सेकंड आपको लेना है एक एकड़ के लिए एक केजी चूना या Lime जिसे कहते हैं। चूना या Lime दोस्तों ये थोड़ा सा पेस्ट लिक्विड गीला भी आता है, वो भी आप ले सकते हैं, या जो सूखा आता है वो भी आप ले सकते हैं। अब इसको तैयार करने के लिए आपको एक एकड़ के लिए 200 लीटर पानी लेना है। एक आप बकेट लीजिए प्लास्टिक की, पहली नाइट में या कम से कम 4-5 घंटे पहले भिगो देना है। दो केजी copper sulphate या नीला थोथा अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि ये धीरे धीरे घुलता है, इसलिए 4-5 घंटे पहले या फिर अगर आप सुबह सुबह इसको यूज करेंगे तो पहली नाइट में या प्लास्टिक की बकेट में भिगो दीजिए। चूना या कली अगर आप जो पेस्ट टाइप का आ रहा है वो ले रहे हैं तो आपको पहले भिगोने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन अगर आप जो सूखा आ रहा है उसको आप ले रहे हैं कली या Lime, तो आप एक मटका लीजिए, मटके में एक केजी चूना डालिए और उसमें थोड़ा पानी डाल दीजिए और रख दीजिए पहली नाइट, क्योंकि ये भी हीट पैदा होगा। जैसे ही चूना पानी के संपर्क में आएगा हीट पैदा होती है, तुरंत इसको यूज नहीं कर सकते, इसलिए पहली नाइट में आप इसे भिगो दीजिए, मटके में ही भिगोएं दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखें।
पानी आप एक के जी चूने के लिए दो लीटर, तीन लीटर ले सकते हैं, लेकिन मटके की साइज़ भी उसी अनुसार आपको थोड़ी बड़ी साइज़ में लेना है। इन दोनों को अब दूसरे दिन एक एकड़ के लिए 200 लीटर पानी लीजिए। 200 लीटर पानी में जो copper sulphate आपने दो केजी आपने घोला है, तैयार किया, वो डाल दीजिए। साथ ही जो एक केजी चूना आपने लिया है, तैयार किया है, इसको आप बारीक कपड़े से या बारीक छलनी से छान करके धीरे धीरे उस घोल में मिलाना है। जो copper sulphate ऑलरेडी आप डाल चुके हो 200 लीटर पानी में, उसमें आपको धीरे धीरे मिक्स करना है। दोस्तों, इसका पीएच आपको पाँच रखना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिए, क्योंकि ये हम स्प्रे खड़ी क्रॉप में स्प्रे नहीं करेंगे, आपको सॉइल हेल्थ पे कार्य करना है। फंगस वाले रोगों को कंट्रोल करने के लिए पीएच सात नहीं करना, पाँच ही रखना है। इसीलिए दोस्तों मैंने शुरू में ही डिस्कस किया था कि इसमें Bordeaux mixture तैयार नहीं कर रहे हैं हम लोग, फंगस को कंट्रोल करने के लिए कार्य कर रहे हैं। तो धीरे धीरे आप मिक्स करेंगे, पीएच लगभग पाँच के करीब ही ये जाएगा। दो केजी copper sulphate में एक केजी चूने का आप गोल डालेंगे तो इतना ही लगभग पीएच जाएगा। इसका आपको अपनी मिट्टी पे जब फसल बुआई के समय आप लास्ट खेत की आप बुआई करेंगे, जुताई करेंगे, लास्ट जुताई करेंगे, उससे पहले स्प्रे करना है मिट्टी पे, ताकि मिट्टी में जो भी फंगस है वो कंट्रोल हो सके, वो मर सके। उसको कंट्रोल करने के लिए आपको मिट्टी पे स्प्रे करना है। अब आप जब भी फिर उसके बाद में आप जुताई कर दीजिए, उसके बाद में आप बेड बना करके खेती कर रहे हैं या क्यारी बना करके खेती कर रहे हैं, कोई भी सीड लगाने से पहले या प्लांटेशन करने से पहले अगर आपने नर्सरी तैयार कर रखी है, जैसे प्याज की नर्सरी अभी कर रखी है, गोभी वगैरह की, प्याज मिर्च टमाटर वगैरह की नर्सरी तैयार कर रखी है, आप प्लांटेशन करेंगे, बेड विधि से भी खेती कर रहे हैं, तो प्लांटेशन से जस्ट पहले फिर सेम यही काम आपको फिर से दोहराना है। वही 200 लीटर पानी में 2 केजी copper sulphate, 1 केजी चूना, चूने का घोल, ये मिक्स करके फिर से आप केवल मिट्टी पे ही आपको स्प्रे कर देना है, फिर आप प्लांटेशन कर दीजिए, चाहे तुरंत भी प्लांटेशन आप कर सकते हैं। ये कार्य करके देखिए दोस्तों, आपकी फसल में जो शुरुआती स्टेज में रोग आते हैं बहुत हद तक कंट्रोल देखने को मिलता है। उसके साथ साथ ही जो आप अलग-अलग टाइप की ड्रेंचिंग करेंगे फंगस को कंट्रोल करने के लिए, महंगे महंगे fungicide यूज करेंगे, तो वो कार्य करने की आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। ये कार्य आप जरूर करके देखिए। और स्पेशली दोस्तों प्याज की खेती कर रहे हैं और पिछले साल जलेबी रोग का अटैक था, इस बार अटैक नहीं हो, तो ये कार्य आपको हंड्रेड परसेंट करना है। खर्चा कम होगा, रिजल्ट बहुत अच्छा देखने को आपकी क्रॉप में मिल जाएगा। दोस्तों ये छोटी सी टिप आप लोगों के साथ में शेयर करनी थी। हम लंबे समय से इस तरीके का कार्य कर रहे हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, आप भी जरूर कीजिए। और लास्ट में छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, जो भी किसान भाई प्याज की खेती करते हैं उन तक ये वीडियो शेयर जरूर करें। और दोस्तों डेली शाम को मैं Instagram पे जरूर आती हूँ, आप लोगों के कमेंट भी देखती हूँ और आप मुझे अपनी क्रॉप की फ़ोटो भी सेंड कर सकते हैं, तो आप मुझे Instagram पे भी फॉलो जरूर कीजिए।
जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।